उत्तरप्रदेश की कन्नोज लोगसभा सीट से संसद में पहुंचे अखिलेश यादव ने विदानसभा में अपनी कुर्सी पर किसी और को बिठा दिया है जहां उत्तरप्रदेश विदानसभा में इससे पहले अखिलेश यादव विपक्ष के नेता थे लोग सभा पहुशने के बाद ये जगह खाली हो गई थी जिस पर लंबे समय से मन्थन चल रहा था कि ये कुर्सी किसे दी जाए विपक्ष की नेता बनाने को लेकर तमाम कयास लगाए जा रहे थे चर्चाएं थी कि अखिलेश यादव के करीबी शिवाल यादव को नेता प्रतिबक्ष बनाया जा सकता है लेकिन ऐसा नहीं हुआ अफवाहों और कयासों से परे अखिलेश यादव ने यूपी में बड़ा दाव चलते हुए साथ बार के विधायक माता प्रसाद पांडे को विपक्ष का नेता बनाया है और उनके नाम पर पक्की मुहर भी लग गई है माता प्रसाद पांडे को विपक्ष का नेता बनाना समाजवादी पार्टी की ओर से एक बड़ा दाव माना जा रहा है राजनेतिक विशेश अग्यों का मानना है कि ब्रहमणों की अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी से नाराज की है दूसरी और ब्रहमन समाज के बारे में ये भी जानकारी है कि वे बीजेपी से भी नाराज है और अखिलेश यादव ने इनी ब्रहमन वोटर्स को साधने के लिए मातापरसाद पांडे को विपक्ष के चहरे के रूप में प्रस्तुत किया है मातापरसाद पांडे अनुभवी है साथ बार की विधायक हैं इसके अलावा वे पूर में उत्रप्रदेश विधानसभा के स्पीकर भी रह चुके है उन्हें मुलायम सिंग यादव का बेहद करीबी भी माना जाता है पिपक्ष के मुख्यनेता के रूप में एक ब्रहमन नेता को नियुक्त करना इसलिए भी बड़ी बात है क्योंकि अखिलेश यादव पिछडा दलिट और अल्पसंक्यक यानिकी पीडिये की राजनी तिकरते रहे हैं और इस बार इस से इतर उन्होंने समण जातियों को साधने का प्लाइन बनाया है इसके अलाबा अखिलेश यादव ने और भी कई पदों पर नियुक्ति या फिर बदलाव किये है सपा विधायक महवूब अली को उन्होंने विधानसभा में सपा के अधिश्ठाता मंडल का सद से बनाया है वहीं कमाल अक्तर को विधानसभा का मुख्य सचे तक यानि की चीफ विप नियुक्ति किया है वहीं डॉक्टर आर के वर्मा को उप सचे तक बनाया गया है विप किसी भी स्थान या संगठन में अनुशासन के लिए उत्तरदाई होता है अब जानते हैं कि कौन है मातपरसाद पांडे साल 1980 में मातपरसाद पांडे ने पहली बार विधाहिकी का चुनाव लड़ा पहली ही बार में चुनाव जीत गए थे अगले ही चुनाव यानि की 1985 में एक बार फिर उन्होंने लोक दल से जीत हासिल की फिर 1989 में चुनाव में जन गए 1996 के चुनावों में भी उन्हें हार का मुँँ देखना पड़ा और दोनों बार वे चुनावों में तीसरे नंबर पर रहे जाहिर है कि हार का अंतर भी बड़ा था साल 2002 में उन्होंने पार्टी बदली और पहली बार समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनावों लड़े दो चुनावों में मिली करारी हार के बाद उन्होंने 2002 में वापसी की और विधानसवा पहुँचे फिर 2007 और 2012 में लगातार दो चुनाव जीते लेकिन 2017 में मूदी लहर के चलते वे चुनाव हार गए हालनकि 2022 के चुनाव में अखिलेश का उन पर भरोसा कम नहीं हुआ और उन्हें फिर से चुनावी मैदान में उतारा उन्होंने जीत दर्ज की प्रवर्तमान में सिधार्तनगर विधानसमा से विधायक है अब अखिलेश यादव ने उन्हें नेता प्रतिपक्ष की बड़ी जिम्मेदारी दी है देखना ये होगा कि मातवरसाथ पाइंडे अखिलेश यादव के भरोसे पर किस तरह खरे उतरते हैं